Hello guys, Welcome to my YouTube channel तो आज हम offer letter के बारे हम डिस्कस करेंगे आपका interview के लिए हो गया है आपका selection mail भी आगया है तो आपका offer letter कव आएगा आज हम इसी बारे में डिस्कस करेंगे हो सकता है कि आप बहुत समय से वेट कर रहे हूं और कितने दिन में आपका offer letter आपके पास आ सकता है इस वीडियो में हम वही discuss करने वाले हैं ओके गाइस तो info जिसकी जो hiring process वो four stages में होती है जिसमें पहला होता है return test उसके बाद आता है आपका interview और उसके बाद आता है selection mail और last में आपका आता है offer letter तो अगर आपकी first stage clear हो जाए तो जब आपकी first stage जो की test अगर clear हो जाएगा तो आपको एक info जिसकी तरफ से mail आएगा और ये mail एक week से दो week के बीच में आ सकता है मतलब within 15 days ये mail आ सकता है आपको ये भी हो सकता है कि mail जल्दी आ जाए करी लोगों को ये हो सकता है ये mail सायद थोड़े डिले हो जाए पर ये mail आएगा कि आपका test first level है वो clear हो गया है तो जब आपको ये mail आएगा तो आप second stage के लिए फिर prepare करेंगे जो की होगा interview ये case में जब मेरा test हुआ था उसके पंदरा दिन बाद में को interview का mail आया था ये नेक्स step जो की है interview अगर वो आपका clear हो गया तो आपको selection mail आएगा तो लगबख selection mail लगबख एक महीने तक ले सकता है selection mail आने में हो सकता है कि आपके case में ये पहले ये जाए और हो सकता है कि आपको थोड़ा delay हो जाए पर लगबख एक महीने कि time में selection mail आ जाता है अगर आपको selection mail आ चुका है तो आपका 100% chance है कि आपको offer letter आएगा तो अगर आपको selection mail आया है तो ये भी हो सकता है कि within a month आपको offer letter मिल जाए ये थोड़ा time लग जाए offer letter में maybe 45 days पर अगर आपको selection mail आया है तो आपको offer letter 100% आएगा तो मुझे लगवग एक महीने बाद selection mail मिलने के बाद एक महीने बाद में को offer letter भी आगया था ओके गाइस that's it for today, thank you